तो हेलो बच्चों, ये वीडियो CLASS-6TH के बच्चों के लिए है। अगर आप CLASS-6TH में हैं तो आप इसे देख सकते हैं। ये आपकी इंग्लिश रीडर का फर्स्ट चैप्टर है जिसका नाम है the TRAVELLERS AND THE PURSE। और ये एक तरह की पोयम है और इस पोयम को पार्क मार्माड्यूक पार्क ने लिखा है और इसके ये पोएट साहब हैं। तो हम इस पोयम को पढ़ेंगे। This poem is a fable. ये पोयम एक फेबल है, एक कपोल कल्पना है या नीति कथा है। A fable is a short story that is intend to teach a moral lesson. और फेबल क्या होता है? एक शॉर्ट स्टोरी होती है, एक छोटी सी कहानी होता है जो इंटेंड करता है, जो नियत रखता है टू टीच यानी सी सिखाने का, मोरल लेसन या फिर एक मोरल लेसन सिखाने का। मोरल लेसन मतलब मोरल्स का लेसन, नी-, नीति का पा-, पाठ पढ़ाना या फिर कोई भी अच्छे काम का पाठ पढ़ाना। तो देखो इस पोएम को स्टार्ट करें, TRAVELLERS AND THE PURSE की। ये छोटी सी, बहुत छोटी सी पोएम है और ये दो दोस्तों के बीच में है। दो दोस्त एक पर, इसमें होता क्या है कि दो दोस्त एक सड़क पे जाते हैं, ट्रैवल करते हुए जाते हैं, पैदल चलते हुए उनको एक पर्स मिलता है और उनके बीच में फिर क्या-क्या होता है वो इस, अ, पोएम के बारे में बताएँ। एक प्यारा सा लेसन है उसके एंड में, तो हम इस पोएम को जानेंगे। तो चलिए शुरू करें। Two friend once were talking in a sociable chat, were walking, sorry, sorry, two friends were walking in a sociable chat. उन्होंने कहा है कि दो फ्रेंड, फ्रेंड्स चल रहे थे, वो सोशिएबल चैट कर रहे थे, जो फ्रेंड्स के बीच में बात होती है तो वो बात कर रहे थे, यानी कि दो फ्रेंड्स बात करते करते हुए चल रहे थे एक रास्ते पर। तो आप देख सकते हैं एक रास्ते पर चल रहे हैं ये दो दोस्त हैं, एक अच्छा सा रास्ता है आगे का। When a purse one espied on the ground, ठीक है, जब उनमें से एक ने ग्राउंड पर एक पर्स को स्पाइड किया या फिर सडनली देखा, अचानक से एक आदमी को एक, मैं उस ग्राउंड में, उस रास्ते में एक पर्स मिल गया। देखो ये लाल लाल ये लिए हुए है, एक पर्स मिल गया। पिछले ज़माने में ऐसे ही होते थे। Oh see said he, thank my fortune for that, what a large, um, sum of money I have found. उसने कहा कि देखो देखो, उसने कहा देखो देखो, oh see he said thank my fortune for that, उसने कहा है कि इसके लिए मेरी किस्मत को थैंक यू कहो, धन्यवाद कहो मेरी किस्मत को, मेरी किस-, मतलब मेरी किस्मत कितनी अच्छी है कि what a large sum of money I have found. Large sum मतलब बहुत ज़्यादा मात्रा मनी की, यानी कि पैसे की, आई हैव फाउंड यानी कि मुझे मिल गई। तो उसने कहा देखो मुझे कितनी ज़्यादा मात्रा में पैसा डला मिल गया। एक्चुअली उसने पर्स देखा और उसके अंदर नहीं देखा, उसके वजन से उसको पता लग गया कि भाई कितना ज़्यादा पैसा वो है।
तो कुल मिला के उसने उसको पर्स मिला और उसने कहा कि मेरी किस्मत को धन्यवाद कहो, मेरी किस्मत देखो कितनी अच्छी है कि मुझे कितना ज़्यादा पैसा यूँ ही रास्ते पे पड़ा मिल गया है। ना do not ना do not say said his friend for you know in a friendship you share. उसने कहा है कि नहीं नहीं भाई, तुम ऐसा नहीं कह सकते हो, क्योंकि तुम जानते हो कि फ्रेंडशिप में शेयर करना चाहिए, दोस्ती में चीज़ों को बांटना चाहिए, दोस्ती में चीज़ों पर बराबर का हक होता है, जो तेरा है वो मेरा है, दोस्ती में ऐसा होता है। तो उसने कहा है, कहा है कि भाई तुमको अकेले थोड़ी मिला है, ठीक है, ये मत कहो कि तुमको मिला है, हम लोगों को मिला है। और दूसरे फ्रेंड ने कहने का सोचा, ठीक, उसने कहा है, अब दूसरे वाले उसने सोचा ऐसा, इसने कहा जिसको पैसा नहीं मिला था उसने ऐसा कहा कि भाई तुम ऐसा क्यों कह रहे हो कि सिर्फ तुम्हें मिला है, हम दोनों को मिला है। I share it with you said the other how so. उसने कहा है कि क्या मैं इसे तुम्हारे साथ शेयर करूं, मैं इसे तुम्हारे साथ शेयर करूं, अच्छा कैसे शेयर करूं, ठीक है, क्योंकि मिला तो उसे था ना भाई उसके हिसाब से। He who found should be the owner. वो व्यक्ति, उसने अब इसने कहा जिसको पर्स मिला है, इसने कहा कि वो व्यक्ति जिसको पर्स मिला है वो ही ओनर या वो ही उसका मालिक होना चाहिए। तो देखो अभी तक हुआ क्या, इस आदमी को पर्स मिला और इसने कहा कि मेरी किस्मत देखो कितनी अच्छी है कि मुझे पर्स मिला। तभी इसने दूसरे दोस्त ने कहा कि भाई दोस्ती में तो हम बांटते हैं चीज़ों को, दोस्ती में हम चीज़ों को बांटते हैं, इसने कहा, तो ये तुम्हारा अकेले का कैसे हो गया, इस पे दोस्ती में बराबर का हक रहेगा। तो उसने कहा है कि मैं तुम्हारे साथ इसे बांटूं, मैं क्यों बांटूं भाई, क्योंकि ये मुझे मिला है और जो चीज़ जिसको मिलती है वही उसका मालिक होता है, ठीक है। अब आगे, be it so said his friend, but what sound do I hear. तो उसके दोस्त ने कहा कि चलो ठीक है, मान लिया, जो तुमने कहा वो मैं मान रहा हूँ, होगा ऐसा कि जिसको तुम्हें मिला, जिसको मिला वो पर्स तुम्हारा है, लेकिन एक मिनट, मैं ये किस तरह की आवाज़ें सुन रहा हूँ। What sound do I hear. Stop thief, stop thief. उसने कहा है रुक, रुको चोर, रुको चोर, वन is calling you, एक तुमको पुकार रहा है। तो उसने कहा है कि मैं पीछे से क्या सुन रहा हूँ कि कोई कह रहा है कि ए चोर, ए चोर, रुक, रुक जाओ, ठीक है, मतलब इज्जत नहीं दे रहा उसको, चोर चोर बुला रहा है, ठीक है। तो उसने कहा है कि मैं तो ये सुन रहा हूँ भाई, पैसा तो तुम्हें मिल गया, लेकिन ये he comes with a constable close in rear. उसने कहा है कि वो एक कांस्टेबल के साथ आ रहा है, एक पुलिसकर्मी के साथ आ रहा है, और वो तुमको बहुत क्लोज इन रियर, यानी कि किसी को क्लोज इन रियर का मतलब होता है बहुत ही पास से फॉलो करना, उसे लगातार फॉलो करते रहना या फिर पीछा करते रहना। उसने कहा कि कोई तुम्हारा, जब से तुम्हें पर्स मिला है, कोई पीछा करते हुए आ रहा है और वो एक कांस्टेबल के साथ आ रहा है, वो एक पुलिसकर्मी के साथ आ रहा है। Said the other, oh what shall we do. तो तब दूसरे ने कहा, इसने कहा कि भाई तुम्हें पर्स तो मिल गया, लेकिन दूसरा आदमी तुम्हें तभी से फॉलो करते हुए आ रहा है, उसके साथ दूसरे आदमी भी हैं और भी हैं।
तो तब जिसको पैसा मिला था उसने कहा कि भाई अब हमें क्या करना चाहिए, तो हमारे पीछे तो ये लोग आ रहे हैं, हमको ये चोर समझ रहे हैं, जबकि पर्स तो हमने उठाया ही हुआ है, हम चोर तो थे नहीं, हमको डला मिला था, लेकिन अब हमें क्या करना चाहिए। आगे लिखा है ना, do not say we, said his friend, for you know. उसने कहा है कि ना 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 ना, ऐसा नहीं हो पाएगा, तुम वी मत कहो, तुम ये मत कहो कि हम क्या करें, ठीक है, क्योंकि पर्स तुम्हें अकेले मिला है, मतलब ये उसने नहीं कहा, उसने ये कहा कि ये मत कहो कि हमें, हमें क्या करना चाहिए, फॉर you know, तुम जानते हो कि तुम ऐसा क्यों नहीं कह सकते। वो ऐसा क्यों नहीं कह सकता था? क्योंकि पर्स उसे मिला था, उसने दोस्त का हक उस पर जमाने नहीं दिया, तो अब वो जब मुसीबत आ पड़ी उस पर और तब वो ऐसा कह रहा कि अब हमें क्या करना चाहिए, ये तो गलत है ना कि भाई जब भला हो रहा है तो तुम अकेले का भला करो, और जब तुम्हारा बुरा वक्त आया तो तुम दूसरों के पास जाने लगे। You claimed the sole right to the prize, उसने कहा है कि तुमने प्राइज पर, इस उप-, अ, मनी पर, इस उपहार पर या फिर इस इनाम पर सोल राइट क्लेम किया था, यानी कि तुमने एक अधिकार बताया था अपना, एक अधिकार क्लेम किया था, एक अधिकार डिमांड किया था कि भाई ये जो पर्स मिला है वो सिर्फ मेरा ही मेरा है, जिसको मिलता है उसी का होता है, ठीक। तो ये तो तुमने कहा था। आगे लिखा है and since all the money was taken by you, with you lies, with you the dishonesty lies. उसने कहा है क्योंकि सारा पैसा तुम ही रखना चाहते थे, ठीक है, और सारा पैसा तुम ही ने लिया था, तो ये जो बेईमानी आई है ये भी तुम्हारे साथ ही रहेगी। समझ में आया? तो अब मैं इसमें शामिल नहीं हूँ, मैं तुम्हारी ना भागने में मदद करूँगा ना बचाने में मदद करूँगा, तुमने जो किया है उसे तुम भुगतो। समझ में आया? तो ये हुआ चैप्टर, ये उसके राइटर साहब का नाम है मैरमैड्यूक पार्क। तो बस यही इसमें चैप्टर में था, और इसका सारांश ये निकला, ये मोरल ये निकला कि हमेशा हमें दूसरों का साथ केवल तब नहीं देना चाहिए जब हमारे साथ बैड लक चल रहा हो, हमारा बुरा समय चल रहा हो। हमें अच्छे वक्त में हमेशा दूसरों को साथ लेके चलना चाहिए। तो I hope ये आपको लेसन अच्छा लगा होगा और समझ में आया होगा। कोई भी डाउट है तो वो आप हमसे पूछ सकते हैं। तब तक के लिए thank you.